हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे चैनल का नाम है Ghar ka Desi khana। आज मैं बनाने जा रही हूँ पालक से बने सकौड़े। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आइए मैं बताती हूँ इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले आपको पालक ले लेनी है कटी हुई और उसको काट कर धुल लीजिए। फिर आपको एक कटोरी इसमें बेसन डालना है। फिर आप उसमें एक चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। अब हम इसमें दो हरी मिर्च कटी हुई और कटी हुई हरी धनिया डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छा से मिक्सचर बना लेंगे और इसे पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे ताकि हम जब इसकी पकौड़ियाँ बनाएं तो मुलायम बने। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में दो चम्मच के करीब हम इसमें तेल डालेंगे। ये मैं पूरे घर के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने तेल थोड़ा ज़्यादा लिया है। अब एक चम्मच के करीब मैं इसमें जीरा डालूँगी। जीरा गर्म हो गया है। अब मैं इसमें दो तीन पत्ता तेज़ पत्ता डालूँगी। तेज़ पत्ता गर्म हो गया। अब मैं आठ से दस इसमें लहसुन की कलियाँ डालूँगी। अगर आप लहसुन कलियाँ इस तरह से खड़े हुए डालती हैं ना तो सकौड़े में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसमें प्याज और लहसुन और अदरक का पेस्ट डालेंगे। इसे भी अच्छी तरीके से धीमी आंच में भून लेंगे, इस तरह जैसे मैंने भूना है।
अब एक चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे।
अब एक चम्मच हम इसमें मिक्स मसाला डालेंगे। ये मसाला हल्दी, मिर्चा, धनिया, गरम मसाला, ये सब मसाले इसमें मिक्स हैं। ये मैंने डाल दिया है। अब मैं इसे भी धीमी धीमी आंच में भून लूँगी इस तरह। अब मैं इसमें दो चम्मच के करीब पानी डालूंगी ताकि हमारे मसाले जले ना। ये मैंने सूखे मसाले डाले थे, इसलिए मैंने दो चम्मच करीब पानी डाला है ताकि हमारे मसाले जले ना और अच्छी तरह से भुन जाए। अगर आप इसको एक बार बनाएंगे ना तो बार बार बनाकर खाएंगे, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। अब मैंने इसमें दो टमाटर का पेस्ट डाला है। इसे मैंने मसालों में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन गया है। अब मैं इसमें कुछ खड़े गरम मसाला डालूंगी जो मैंने कूट कर ले लिया है। इसमें मैंने पाँच से छः इलायची लिया है, खड़ी इलायची हरी वाली, और पाँच से छः लौंग है, और पाँच से छः काली मिर्च है, और एक दालचीनी का टुकड़ा है। अगर इस तरह से आप खड़े गरम मसाला कूट कर डालेंगे ना, इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। इसे भी मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसमें एक चम्मच के करीब गरम मसाला डालूँगी। गरम मसाला बहुत ही ज़रूरी है हमारे सकौड़े की सब्ज़ी में। इसे भी मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी।
अब मैं इसमें एक गिलास के करीब पानी ऐड करूँगी क्योंकि हमें इसकी करी बनानी है।
अब मैं एक गिलास पानी और इसमें ऐड करूँगी, क्योंकि मुझे इसकी करी थोड़ी कम लग रही है। आपने देख लीजिएगा आपको कितना रसा इसका करी रखनी है। अब मैं इसमें दो चम्मच के करीब बेसन घोल के मैंने रख लिया था कटोरी में, वो भी मैंने डाल दिया है। एक स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। अब हमें इस करी को अच्छी तरह से पका लेना है पाँच से दस मिनट के करीब। इसे मीडियम टू फ्लेम पर पाँच से दस मिनट के लिए इसको ढककर पकाएँगे। मैंने इसे ढक्कन से ढककर पाँच से दस मिनट के लिए पकने के लिए रख दिया। अब जो मिक्सर हमने बना कर रखा था पालक और बेसन का, अब उसकी हमें पकौड़ियाँ बनानी है। हमें मीडियम आंच पर इसकी पकौड़ियाँ बना लेनी है। हमें तेल ना ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा ठंडा लेना है। गोल गोल मीडियम साइज़ में हमें इसकी पकौड़ियाँ सारी बना लेना है।
अब इस पकौड़ियों को हमें अल्टा पलटा कर चारों तरफ़ से अच्छी तरह से सेक लेना है, गोल्डन ब्राउन होने तक की। हमारी पकौड़ियाँ बनकर अच्छी तरह से रेडी हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हम इस करी वाले रसे में हम सारी पकौड़ियाँ डाल देंगे। अब हमें इसे पाँच से दस मिनट तक लिए ढककर पकाना है, मीडियम टू लो फ्लेम पर। अब हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। अब हम इसमें धनिया पत्ती डालेंगे, हरी धनिया। आप इसे, इस सब्ज़ी को आप चाहे पराठे के साथ खाइए या चावल के साथ खाइए या रोटी के साथ खाइए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। Bye bye.